नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमें अपने pf अकाउंट में बैंक की केवाईसी करनी होती है, यानी कि pf अकाउंट में बैंक डिटेल ऐड करना होती है। और जब हम pf क्लेम करते हैं तो जो बैंक अकाउंट हमने अपने pf अकाउंट में लिंक किया है उसी बैंक अकाउंट में हमारे pf का पैसा यानी कि pf अमाउंट क्रेडिट किया जाता है। तो यहाँ पर एक सवाल आता है कि अगर pf अकाउंट में Joint bank account को लिंक कर दें तो Joint bank account में pf का पैसा आ सकता है या नहीं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी सवाल का जवाब दूंगा कि Joint bank account में pf का पैसा आएगा या नहीं। मैंने इस बारे में पीएफ ऑफिस में भी बात की है, उनका क्या कहना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ईपीएफओ से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, Joint bank account में pf का पैसा आएगा या नहीं, ये जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि Joint bank account होता क्या है। तो बात करें कि Joint bank account क्या होता है, तो ऐसे बैंक अकाउंट जिन्हें दो या दो से अधिक लोग मिलकर साथ में खुलवाते हैं उन्हें Joint bank account कहते हैं। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अनुसार इस तरह के बैंक अकाउंट बिजनेस पार्टनर, पति पत्नी या फिर परिवार के सदस्य खोल सकते हैं। Joint bank account को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जिनकी उम्र 18 साल से कम है, यानी कि जो माइनर है, यानी कि जो छोटे बच्चे हैं, उनके लिए भी ये बैंक अकाउंट माता-पिता के साथ में संयुक्त रूप से खोला जा सकता है। और आसान भाषा में समझा देता हूँ कि जब एक बैंक अकाउंट को दो या दो से अधिक लोगों के नाम पर ओपन किया जाता है तो उसे Joint bank account कहते हैं। और Joint bank account कई जगहों पर काम आता है। तो अब आप समझ चुके होंगे कि Joint bank account क्या होता है। अब बात करते हैं कि अगर pf अकाउंट में Joint bank account को लिंक कर दें तो Joint bank account में pf का पैसा आएगा या नहीं। तो इस सवाल का जवाब ये है दोस्तों कि Joint bank account में pf का पैसा नहीं आ सकता, क्योंकि जब आप अपने pf अकाउंट में Joint bank account को लिंक करेंगे तो उस समय पर अकाउंट होल्डर के नाम पर दो लोगों का नाम आएगा। और जब आप pf क्लेम करेंगे तो pf क्लेम करते समय हमें बैंक अकाउंट की पासबुक या चेक की फोटो अपलोड करना पड़ती है। तो ऐसे में अगर Joint bank account हुआ तो जब आप पासबुक या चेक की फोटो अपलोड करेंगे तो उस पर भी दो अकाउंट होल्डर के ही नाम होंगे, लेकिन pf अकाउंट में तो एक का ही नाम होता है। तो यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। तो पीएफ ऑफिस वालों को जो आपका क्लेम सेटल करेंगे उन्हें अगर थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ, श्योरिटी नहीं हुई, तो हो सकता है कि वो लोग आपका क्लेम रिजेक्ट कर दे। कुछ लोगों का कहना है कि Joint bank account में pf का पैसा आ सकता है अगर फर्स्ट अकाउंट होल्डर खुद पीएफ मेंबर हो। लेकिन दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको एक बात बता दूं कि Joint bank account में pf का पैसा नहीं आ सकता, क्लेम आपका रिजेक्ट हो जाएगा। क्लेम रिजेक्ट होने के चांसेस 99% होते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि Joint bank account में pf का पैसा आएगा या नहीं। जब इस बारे में मैंने पीएफ ऑफिस में बात की तो उनका क्या कहना है। दोस्तों, जब मैंने अपने रीजनल पीएफ ऑफिस में बात की इस बारे में तो उन्होंने मुझे साफ इनकार कर दिया। उनका कहना यह है कि अगर Joint bank account लिंक होगा आपके pf अकाउंट में तो आपका क्लेम रिजेक्ट कर दिया जाएगा, और जब क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा तो जाहिर सी बात है pf का पैसा भी नहीं मिलेगा। और एक बात मैं यहाँ आपको बता दूं दोस्तों कि जब pf अकाउंट आपका है तो बैंक अकाउंट भी आप ही का लिंक होना चाहिए आपके pf अकाउंट में। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल सा एक जीरो बैलेंस का अकाउंट ओपन करवाइए एसबीआई में और उसी बैंक अकाउंट को अपने pf अकाउंट में लिंक कर दीजिए।
अगर एसबीआई का बैंक अकाउंट आप लिंक करेंगे तो इसे अपने pf अकाउंट में लिंक करवाने के लिए आपको आपके एम्प्लॉयर से अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस बैंक अकाउंट को खुद एसबीआई बैंक अप्रूव करेगा और वो बैंक अकाउंट आपके pf अकाउंट में लिंक हो जाएगा, जिसके आप खुद अकाउंट होल्डर होंगे। तो आज की इस वीडियो में हमने जाना कि Joint bank account क्या होता है। Joint bank account को अगर pf अकाउंट में लिंक कर दें तो pf का पैसा आएगा या नहीं, इन दोनों टॉपिक को उम्मीद करता हूं कि मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि ईपीएफओ से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।